इस वीडियो को देखकर आपको लग रहा होगा कि अनुराग ठाकुर बोल क्यों नहीं रहे है तो मैं आपको बता दूँ चैद के नबरात्रे शुरू हो गए है और अनुराग ठाकुर ने संकल्प लिया है नो दिनों तक मौन विरत रहने का उन्होंने कहा है कि मौन विरत रहने के लिए जरूरी नहीं कि आप वर्षों तक अब्यास करें आप अपने मन को शांत रखकर नो दिनों तक मौन विरत रह सकते हैं अनुरोग ठाकुर ने कहा कि मौन विरत का हमारी भारतिय शंस्कृती में बहुत महत्व है हाला कि इसके लिए कोई विशेस बिदीन नहीं है इसी लिए मैं भी इस ब्रत को करपा रहा हूं अनुरोग ठाकुर ने कहा मौन विरत का मतलब अपने विचारों अपने शब्दों पर नियंतरण अपनी हूरजा पर नियंतरण अपने क्रोध पर नियंतरण ये सब अनुराग ठाकुर ने मौन विरत रहते हुए बोला अग्याट सुनी सुनी में आज बस इतना ही कल नहीं मिलूंगा कल मेरा भी विरत है मुझे भी पूजा करनी है